अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और सबसे पहले दोस्तों हम लेंगे आपके प्यारे प्यारे तीन कमेंट्स और उसका हम देंगे जवाब। तो सबसे पहला जो कमेंट है वो है स्नेहप्रीत सिंह का। ये लिखते हैं, सर सिंपल मशीन में ये फुट लग जाएगा, प्लीज़ रिप्लाई। तो देखिए, मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि कोई भी वीडियो आप देखें ना तो आप इसे स्किप मत करो, वरना आप जो चीज़ मैं समझा रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ, वो चीज़ आप मिस कर दोगे। और मैंने ये चीज़ उसमें बताई है कि ये आपकी नॉर्मल मशीन में लग जाएगा, लेकिन हाथ वाली मशीन में नहीं लगेगा। अब इन्होंने लिखा कि ये आपका फुट सिंपल मशीन में लग जाएगा, तो सिंपल मशीन कौन सी होती है इन्होंने ये नहीं लिखा, हाथ वाली है या अम्ब्रेला। तो इसकी डिटेल तो मैं उसी वीडियो में देख चुका हूँ जो लास्ट वीडियो थी। तो आप वीडियो को पूरा देखा करें, तभी आपको नॉलेज मिलेगी। उसके बाद जो सेकंड कॉमेंट्स है वो है आपका किरण वर्मा का। लिखते हैं, हेलो भैया, सिंपल मशीन में ओवरलॉक करने का फुट आ, का फुट है क्या, प्लीज़ ज़रूर रिप्लाई करें। तो देखिए, ओवरलॉक के अंदर क्या होता है, ओवरलॉक का फुट तो होता है, लेकिन ओवरलॉक में तीन धागे चलते हैं तभी जाके वो किनारे को ओवरलॉक करता है, जिससे धागे निकलते हैं। हमारी जो सिलाई मशीन होती है उसमें सिंगल धागा चलता है, तो उससे आप ओवरलॉक नहीं कर सकते, तो फुट की कोई ज़रूरत ही नहीं है। उसके बाद जो लास्ट कमेंट्स हैं, इनका काफ़ी बड़ा कमेंट्स है, यह है ओनिमा शर्मा। मैं मेरा एक क्वेश्चन करना चाहती हूँ, चेस्ट अठारह, कमर साढ़े सोलह और हिप साइज साढ़े तेईस हो तो मुझे फिटिंग देने में प्रॉब्लम होती है, फिटिंग की सिलाई कैसे करें, कटिंग में क्या ध्यान रखना चाहिए, प्लीज़ बताएं, क्योंकि कमीज ऊपर से कम नाप है और हिप से ज़्यादा। तो आपने बहुत अच्छा जो है सवाल करा। अब देखिए, कमर से कम नाप है, हिप से ज़्यादा है, तो इस जगह पे आपको क्या करना है, आपको बैक में प्लेट देनी है। जब आप बैक में प्लेट दोगे आपका कमर का मार्जिन थोड़ा बढ़ जाएगा और वो सिलाई सीधी होगी। लेकिन अगर फिर भी थोड़ी तिरछी रहती है तो आपको फ्रंट साइड में भी एक सीधी प्लेट डाल देनी है, यानी कि आगे पीछे सीधी सीधी प्लेट डाल दो, आपका हिप का कमर का जो मेजरमेंट है उसमें आपको फिटिंग देने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और बहुत बढ़िया जो है इसकी फिटिंग आएगी। और ज़्यादा डिटेल में सीखने के लिए दोस्तों ये है हमारी Amina Boutique की एप्लीकेशन, जो कि सिर्फ और सिर्फ एंड्रॉयड यूज़र के लिए है, ऐप आईफोन यूज़र के लिए नहीं है। तो आप ये हमारी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके आप इसके अंदर जब साइन अप करोगे तो इसमें आपको दोस्तों हमारा एक कोर्स दिख जाएगा जो कि सिंपल सूट कोर्स का। उसके बाद दोस्तों इसमें और भी कोर्स हम लगाने वाले हैं, तो आप इस सिंपल सूट कोर्स को वहाँ से बाय कर सकते हैं और इसमें हमने बहुत डिटेल में ये चीज़ें सिखाई हुई हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर मैं आपको शनील के अंदर प्लाजो कैसे बनाया जाएगा ये बताने वाला हूँ। इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो होगी दोस्तों, इसमें कमीज़ कटिंग बताऊंगा और उसे स्टिचिंग करके ही बताऊंगा कि आप कैसे कर सकते हो। तो ये जो है मैं इसमें बनाने जा रहा हूँ दोस्तों प्लाजो। और इसके बाद जो वीडियो आएंगी, ठीक है, इसमें आपका तीन मीटर साढ़े तीन मीटर जो भी कपड़ा होता है शनील का, इसमें आपका पूरा सूट सलवार वाला कटिंग करके भी दिखाऊंगा। तो आपको क्या करना है, ये वीडियो मिस ना करें तो दोस्तों आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, जो कि बिल्कुल फ्री है, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे या बेल आइकन प्रेस नहीं करेंगे तो ये वीडियो आप मिस कर सकते हो। इसमें जो डिटेल मैं आपको बताने वाला हूँ तो वो सारी आपको ध्यान रखना, और जो मैं स्टिचिंग करके दिखाऊंगा, क्योंकि काफ़ी लोगों के दिमाग में रहता है कि सर हम शनील पे कौन सी सुई चलाएं। और याद रखना दोस्तों, शनील अलग होती है, वेलवेट अलग होती है। शनील को जब आप देखेंगे तो एक तो ये मुड़ता है, दूसरा ये देखेंगे आप इसमें स्टैच होता है, ठीक है।
वेलवेट होता है दोस्तों वो मुड़ता ज़्यादा नहीं है, लेकिन वो ऐसे फोल्ड करते चिपकता है और दूसरी बार उसमें खिंचाव नहीं होता। तो ये चीज़ का फ़र्क होता है। हम वेलवेट में अस्तर लगा सकते हैं लेकिन सैनिल वाले कपड़े में अस्तर नहीं लगा सकते हैं। तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। काफ़ी लोग सैनिल में अस्तर लगा देते हैं लेकिन गेटअप नहीं आती, अस्तर अपनी जगह पर रहता है और ये हिस्सा खिंचता रहता है, तो फिटिंग कहीं ना कहीं गड़बड़ हो जाती है। तो आपको कपड़ा पहचानना है कि इसमें आप अस्तर लगा सकते हो, किसमें नहीं लगा सकते हैं। अब दोस्तों इसमें मैं बाजार जैसा प्लाजो बना रहा हूँ। आपने काफ़ी वीडियो में देखा होगा मेरा कि किस तरीके से हम जो है बाजार वाला प्लाजो बनाते हैं अपने उसमें एक सिलाई वाला, वही मैं आपको इसमें बना के दिखाने वाला हूँ, उसका मेजरमेंट आपको दिखाऊंगा। लेकिन सबसे पहले हमें कपड़े को देखना होता है। अब देखिए दोस्तों, हाथों को आपको ऐसे रखना है, उसके बाद आपको पहले ऐसे लेके जाना है, फिर एक बार ऐसे लेके जाना है। अब आपको इसमें यह महसूस करना है कि पानी किस तरफ है, क्योंकि जब आप इसको अपने कपड़े पहनोगे ना और आपका हाथ ऐसे करके जब लगेगा अपनी बॉडी पे, ठीक है, तो बॉडी पे लगेगा तो पानी वाली साइड नीचे होनी चाहिए, और जब हम इसको ऐसे करेंगे तो खुदरा हुआ हिस्सा ऊपर होना चाहिए। लेकिन अगर आपने गलती से उल्टा सूट बना दिया तो ऐसे करोगे तो पानी वाली साइड ऊपर हो जाएगी, ऐसे करोगे तो खुदरा हो जाएगा। और इसमें एक रिएक्शन और होता है, जब आप कपड़े पर इस तरीके से लगाते हो पानी वाली साइड बिल्कुल साफ़ हो जाती है, और ऐसे करके जब ऐसे खुदरे पे लगाते हो तो उसका ना थोड़ा कलर चेंज हो जाता है। हो सकता है आपको इसमें नज़र ना आता हो, तो ये चीज़ आपको यहाँ पे चेक करनी है। तो इसमें हम पहले देखेंगे पानी कहाँ जा रहा है। दोस्तों मेरे को महसूस हो रहा है पानी बिल्कुल यहाँ पे सही जा रहा है, बिल्कुल हाथ मेरा नहीं रुक रहा। और उसके बाद अब देखिए दोस्तों मैं ऊपर लेके जा रहा हूँ ना, इस जगह पे मेरा हाथ अटक रहा है, यानी कि ये है आपका खुदरा हुआ हिस्सा, ये है पानी वाला। तो हमारा ये जो प्लाजो बनेगा वो आपका पानी वाली साइड नीचे की तरफ ऐसे बनेगा, इस तरीके से बनेगा, ठीक है। ये इस चीज़ का ध्यान रखना है। अब ये चीज़ देख ली तो हम इसको ऐसे घुमा लेंगे। कपड़ा मेरे पे काफ़ी है, मैं इसे कट नहीं कर रहा हूँ। अब दोस्तों घुमाने के बाद यहाँ पे देखिए ध्यान से, कपड़ा काफ़ी ज़्यादा जो हमारे पास अर्ज इसका बड़ा होता है सैनिल का, तो हम इसमें क्या करेंगे, इसको हम इस तरीके से डबल में फोल्ड करेंगे। अभी देखिए साठ इंच का पन्ना है, डबल में फोल्ड करने के बाद ना हम इसको एक बार ऐसे फोल्ड करेंगे, ठीक है, और इसको काउंटर पे अच्छी तरीके से सेट कर लेंगे। तो ये करने में काफ़ी टाइम लग सकता है, तो मैं सबसे पहले इसे सेट करके काउंटर पे इसे सही से बिछा लेता हूँ, फिर आपको इसकी कटिंग बताता हूँ। तो दोस्तों मैंने कपड़े को चार फोल्ड में देखिए इस तरीके से इसको सेट कर लिया। अब दोस्तों ये ना चिपकता है, तो आपको ये ध्यान रखना है कि एकदम ऐसे बराबर से सेट करके रखें। देखिए आपको बिल्कुल भी झोल नज़र नहीं आनी चाहिए, तो ये चिपक जाएगा, फिर कटिंग करने में आपको आसानी रहेगी। और दोस्तों एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ जो कि मैंने इसमें नोट की, क्योंकि अभी दो तीन साल से क्या हो रहा है, एक सैनिल जो हमारे पे कपड़ा आ रहा है ना, इसके अंदर आप हाथ ऐसे करोगे तो एक जैसा लगेगा, ऐसे करोगे तो एक जैसा लगेगा। अब जैसे कि मैं ऐसे कर रहा हूँ, हल्का खुदरा लग रहा है लेकिन इधर प्लेन लग रहा है, लेकिन मैंने ये हिस्सा अभी चेक करने के बाद ही इसको बिछाया था, नीचे की तरफ ही रखा था प्लेन। तो यहाँ पर क्या होता है, अगर आप यहाँ पर ऐसे हाथ लगा रहे हो प्लेन वाला पानी नीचे की तरफ जा रहा है, तो ये चीज़ ध्यान रखना दोस्तों, प्लेन नीचे की तरफ जाएगा तो कलर अलग होगा, जब ऊपर की तरफ हाथ चलाओगे खुदरा आएगा तो वहाँ पे कलर चेंज हो जाएगा। लेकिन ये जो शनील आ रही है ना, ये थोड़ी ऐसी मिक्स आ रही है कि इसमें आपका एक जैसा कलर रहता है, चेंज नहीं होता। तो आप इसे कहीं से भी बना सकते हो, कोई इसमें टेंशन वाली बात नहीं है। लेकिन चेक जरूर करना है, कहीं ऐसा ना हो किसी का पीस ख़राब हो जाए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मैं नाप बता देता हूँ। नाप हमारा कुछ इस तरीके से होगा, लंबाई सैंतीस इंच, नीचे की जो बॉटम है वो अट्ठारह, थाई अट्ठाईस या तीस, जो भी इसमें निकलेगी, क्योंकि मेरे घर का है, जो निकलेगी हम बना देंगे, और थोड़ा स्टैच भी है तो दिक्कत परेशानी बिल्कुल नहीं आएगी। कमर सैंतीस इंच है तो कमर सैंतीस में हम माइनस कर देंगे पाँच इंच लास्टिक के लिए, बचेगा सैंतीस में से पाँच गए बत्तीस, बत्तीस इंच की टोटल लास्टिक डल जाएगी, ठीक है। हिप है अड़तीस, अड़तीस में हम भाग करेंगे चार जगह, अड़तीस का आधा उन्नीस, उन्नीस का आधा साढ़े नौ, ठीक है। तो यहाँ पे साढ़े नौ, इसमें प्लस कर देंगे दो इंच, कितना हो जाएगा दोस्तों साढ़े दस, साढ़े ग्यारह, साढ़े ग्यारह इंच का दोस्तों हमें आसन रखना है तैयार। कैसे रखा जाएगा सब आपको बताते हैं। तो सबसे पहला निशान दोस्तों हम लगाएंगे यहाँ पर। ये देखिए लंबाई में हमें देख लेना कपड़ा कितना आ रहा है। तो दोस्तों इस जगह पे इतना कपड़ा आ रहा है, तो हम यहाँ पर पहले एक निशान लगाएंगे और जितना हमें फोल्ड करना है, ठीक है, उतना निशान लगा लेंगे। यहाँ पे हम इसे कट कर लेंगे, जो नीचे निशान लगाया ना यहाँ पे कट हो जाएगा। इस जगह से दोस्तों हमें लंबाई नापनी है, लंबाई है थर्टी सेवन, तो हमें इस तरीके से लेना है। और इंची टेप रखने के बाद दोस्तों इसके अंदर आपका सेंटर में कट नहीं होगा, याद रखना। मैं हर किसी में एक इंच उठा के कटिंग करता हूँ, लेकिन इसके अंदर हम इस तरीके से निशान लगाएंगे लंबाई में पूरा। और इसी निशान को ऐसे लगाए लगाए जो अभी हमने फार्मूला निकाला साढ़े ग्यारह, बस आपको इसी तरीके से साढ़े ग्यारह का निशान लगा देना है। और ये दोस्तों हिप का आपका बॉडी राउंड है, ठीक है, कपड़े का नहीं है। तो ये दो निशान हैं, इन दोनों को हम करेंगे सीधा इस तरीके से। अब दोस्तों यहाँ पे सबसे मेन चीज़ बेलवेट के अंदर हम ओवरलॉक करके जो है लास्टिक को लगाने वाले हैं, तो हमें यहाँ पे लास्टिक अपनी चेक करनी है कि आपको लास्टिक कितनी चौड़ी लगानी है और किस तरीके से आप इसको बनाएंगे। तो सबसे पहले लास्टिक लेके मैं आपको समझाता हूँ। तो ये लास्टिक दोस्तों जो हमने निशान लगाया था वो आपकी इस तरीके से आएगी, लेकिन यहाँ से आपका कपड़ा फोल्ड होगा, तो हम इसको ऐसे करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फोल्ड करने के बाद हम हल्का सा एक पैर इस तरह बढ़ा लेंगे, यहाँ पे हमारी ओवरलॉक हो जाएगी। तो हम टोटल में इसे नाप लेते हैं कितना बढ़ रहा है दोस्तों, ये बढ़ रहा है डेढ़ इंच, डेढ़ इंच का निशान यहाँ लगा लेंगे और इसको जो है सीधा ऐसे मार्क कर लेंगे, ठीक है। ये हमने मार्क कर लिया, इस पर हम कटिंग कर लेंगे। अब दोस्तों ध्यान से देखना, हमने आपको बताया था थाई हमारी अट्ठाईस या तीस और स्टैच है कपड़े में, तो इसे नापते हैं। तो दोस्तों टोटल में कितना आ रहा है दोस्तों, ये उनतीस के आसपास आ रहा है। तो हम इसको ना हल्का लूज़ करके साढ़े अट्ठाईस के आसपास निशान यहाँ लगा लेते हैं। अब इसमें दो इंच या डेढ़ इंच कम करके आपको एक निशान ये लगाना है, ये हो जाएगा घेरे का। और अब इसको हम इस तरीके से सीधा निशान ऐसे लगा लेंगे, ठीक है।
और इसको हम इस तरीके से घुमाकर इधर मिला देंगे। अब दोस्तों एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, ये होता है दोस्तों आपका घेरा, ठीक है, ये जो सीधी लाइन होती है, तो हम इसको ऐसे नापते हैं दोस्तों, कितना आ रहा है साढ़े बारह, इसमें से आधा इंच का आपका इधर मार्जिन में दब जाएगा तो बचेगा कितना बारह, बारह आपका चार पल्ले में होगा, तो बारह दूनी चौबीस और बारह को चार जगह करेंगे तो अड़तालीस इंच का टोटल में घेरा हो गया। आपकी जो हिप थी वो दोस्तों थी यहाँ पे अड़तीस इंच की, दस इंच का घेरा बढ़ जाएगा, तो कोई प्रॉब्लम इसमें आने वाली नहीं है। अब नीचे आते हैं, बॉटम है दोस्तों अठारह, तो अठारह का आधा हो गया नौ, हमें इस तरीके से लेना है और इस तरीके से दोस्तों नौ इंच लेने के बाद आपको यहाँ पे निशान लगा देना है। और अगर आप फिक्स कटिंग करना चाहते हो तो यहाँ पे साढ़े नौ ले लो, आधा इंच का मार्जिन लेके। और अब क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे हमारी जो सेफ पट्टी है, तो ये तो हमारा फिटिंग का निशान है, हम कटिंग करेंगे इस जगह पर, तो हम यहाँ से लेके नीचे वाले निशान को मिलाएंगे और इसको हम ऐसे मार्क कर लेंगे, ठीक है। इस वाले को हम बिल्कुल सीधा कर लेंगे नीचे की तरफ से, देखिए। अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, इस निशान पे ऐसे करते हुए यहाँ पर और इस निशान पे नीचे तक सीधा कटिंग कर लेंगे और इसको कटिंग इस तरीके से कर लेंगे। तो चलिए हम इसे कटिंग करते हैं, फिर आपको स्टिचिंग करने का तरीका बताते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ का कपड़ा, यहाँ का कपड़ा, ये देखिए पूरा हमने निकाल दिया और ये हमारा कटिंग हो गया वेलवेट वाला, सॉरी शनील वाला palazo. वेलवेट का कपड़ा अलग होता है। इसको हम ऐसे ओपन करेंगे, ठीक है, ये हमने ओपन कर दिया। अब देखिए देखो दोस्तों, आप इस कपड़े को देखो कैसे ये चिपका हुआ है आपस में, है ना, और ये गोल गोल भी घूमता है। अब हमें क्या करना है दोस्तों, इसको ऐसे रखना है, ठीक है। ऐसे रखने के बाद दोस्तों इस जगह पे दोनों तरफ में आपको सिलाई लगा लेनी है। अब काफ़ी लोगों का जो है कमेंट्स आता है कि सर इसके अंदर हम कौन सी सुई लगाएं, तो दोस्तों मैं हमेशा इसके अंदर जो चौदह नंबर की सुई हमारी चलती है मैं वही लगाता हूं, मैं कोई चेंजेस नहीं करता। लेकिन काफ़ी लोग जो है बोलते हैं तो मैं उनको ग्यारह नंबर का सजेशन देता हूँ, लेकिन आप चौदह नंबर की चलाओ कोई दिक्कत नहीं। और मैं पूरी जो ये सिलाई करूँगा ना चौदह नंबर से करने वाला हूँ। अगर मुझे कोई प्रॉब्लम आएगी तो फिर मैं बताऊँगा कि इस पर किस तरीके से आपको सिलाई लगानी है, वैसे इसमें प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। तो हम यहाँ पर दोनों जगह पर यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। सिलाई लगाने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, ये जो आपका किनारा होगा ना ऊपर वाला, जब आपकी सिलाई लग जाएगी इस किनारे में हमें पूरे में ओवरलॉक कर लेनी है, ठीक है। तो ये दो काम कर लेते हैं, फिर हम जो है आपको बताएंगे कि नीचे का घेरा वगैरह आपको कैसे जोड़ना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है हमने ओवरलॉक कर लिया इसके अंदर। वैसे ओवरलॉक करने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि यहाँ पे धागे इसके निकलते नहीं हैं, फिर भी मैंने कर लिया क्योंकि घर का है, ठीक है। दूसरा यहाँ पे सिलाई बहुत आराम से लग गई, किसी भी तरीके का टाप वगैरह नहीं दिया, तो आप नॉर्मल मशीन इस पर चला सकते हो। सुई भी मैंने चेंज नहीं की। अब इसको हम ऐसे करेंगे, देखो जब हम इसको ऐसे करेंगे तो ये आपका इस तरीके से हो जाएगा, वही देखो किस तरीके से चिपका है, ठीक है। फिर हम इसको ऐसे लेंगे और इधर वाली जो साइड है इसको एक बराबर ऐसे करके, ठीक है, एक बराबर हम ऐसे करेंगे और यहाँ पर जो है इसके आधा इंच के मार्जिन से हम सिलाई लगाएंगे, ठीक है। इस तरीके से सिलाई लगाते हुए आएंगे। जब यहाँ पर आ जाएंगे दोस्तों तो यहाँ पर भी सिलाई लगाते हुए दूसरी तरफ में दोस्तों इसको मिलाते हुए आपको यहाँ पर सिलाई उतार देनी है। एक सिलाई लग जाएगी। उसके बाद दोस्तों अगर आपको दूसरी सिलाई भी लगानी मजबूती के लिए आप यहाँ पे लगा सकते हो। फिर दोस्तों ये जो नीचे वाला हिस्सा है ना, इसको हम फोल्ड कर लेंगे। तो फोल्ड कैसे करना है वो आपको मैं मशीन पे ही दिखा दूंगा। तो चलिए मैं पहले ये सिलाई लगा देता हूँ, फिर फोल्ड करने का तरीका बता देता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने इसको जोड़ने के बाद ओवरलॉक करके इसको सीधा कर लिया। अब सीधा करने के बाद ना दोस्तों हम इसे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के लिए इसमें हम ओवरलॉक नहीं करेंगे क्योंकि नीचे की तरफ से वाइट वाइट दिख सकता है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, ये जो हमने निशान लगाया था फोल्ड का, आपको इस फोल्ड वाले निशान पे पहले तो इसको ऐसे फोल्ड कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पे लाइट है तो हो सकता है आपके मोबाइल की रोशनी थोड़ी जो है फ्लिक करती हो, तो आप थोड़ा एडजस्ट करना। फिर इसके बाद आपको जितना फोल्ड करना है उसको हम इस तरीके से कर लेंगे। अब करने क्या ना दोस्तों, यहाँ के बिल्कुल किनारे पे नहीं लगानी क्योंकि इसका रुआ होता है, थोड़ा हटा के करीब इसमें एक सूत या एक पैर के आसपास आपको सिलाई लगानी, तभी इसमें आपकी सिलाई लग पाएगी। इस मार्जिन को हम बैक साइड में कर देंगे और बिल्कुल एक बराबर ऐसे फोल्ड करके अब दोस्तों हम सिलाई लगाएंगे। और देखो कितनी मस्त सिलाई चल रही है। काफ़ी लोग कहते हैं टाप आती है, ऐसा कुछ नहीं है। इस पर कोई कोई कपड़ा होता है जिस पे आती है तो उसके लिए हम पेपर यूज़ करके इस पर सिलाई लगा लेते हैं, ठीक है। जिसकी टाप दें, बस आपको क्या करना है, इस जगह पे नीचे बूट में या तो टेप लगा लो या पेपर लगा लो। इसके ऊपर मैं एक शॉर्ट वीडियो बहुत जल्दी बनाने वाला हूँ, ठीक है। ये देखो हल्की टाप दी, इसका मैं रीज़न बताऊँगा कि ऐसे आप ठीक करोगे। तो आपको बस इसको ऐसे करना है, हल्की मोटी जगह पर टाप देती है क्योंकि बूट उठ के नहीं आता। अब देखो यहाँ पे मैं चला रहा हूँ, किसी तरह की कोई परेशानी यहाँ पे नहीं आई। अब इसे फोल्ड करके मैं आपको पूरा यहाँ पे दिखा रहा हूँ बॉटम को कि आपको कैसे सिलाई लगानी है। और देखो एक बराबर हमें फोल्ड करते हुए जाना है क्योंकि कपड़ा मुड़ता बहुत है। इस तरीके से हमें सिलाई लगानी है। अब देखो हम इस जगह पर आ गए जहाँ से सिलाई स्टार्ट करी थी, इधर थोड़ी आगे तक लेके आना है और यहाँ पे ला के धागे को कर लेना कटिंग। अब दोस्तों वीडियो बड़ी तो हो गई होगी, लेकिन कोई चीज़ अगर सीखनी है सही से तो आप तसल्ली से बड़ी वीडियो में ही सीख सकते हैं। जल्दी छोटी वीडियो में क्या होता है, कुछ चीज़ें इन्फॉर्मेशन वाली चली हट जाती हैं। अब देखो दोस्तों यहाँ पे कितना परफेक्टली ये फोल्ड हो चुका है, ठीक है। इस साइड से भी, इस साइड से भी, और नीचे की साइड में आप देखोगे तो इस जगह कपड़े में पूरी ये सिलाई आ रही है। अगर मैं किनारे पे लगाता तो ये सिलाई लगती ही नहीं, हट जाती। तो जिस तरीके से मैंने इसको फोल्ड करा है, अपने सेकंड वाले को भी इस तरीके से फोल्ड कर लें और जो लास्टिक है फिर हम उसको लगाने का तरीका बताते हैं। तो देखिए दोस्तों नीचे के बॉटम दोनों हम फोल्ड कर चुके हैं। अब बचा सिर्फ इसके अंदर लास्टिक का काम, ठीक है। और इसके अंदर दोस्तों लास्टिक आपको लगानी है तो बहुत ईजी तरीका है। हमने यहाँ पे ओवरलॉक कर ली थी। अब यहाँ पे देखिए कट देख सकते हैं आप। और जो लास्टिक थी दोस्तों आपकी जितनी भी कमर हो उसमें से चार या पाँच इंच कम कर देना और ये आपकी लास्टिक ऐसे बन जाएगी। अब ये गोल लास्टिक को आपको ऐसे रखना है, ये जो कट है ना इस कट के बराबर ऐसे रख के इसको हम करेंगे फोल्ड। अब देखिए दोस्तों जब हम इसे फोल्ड करेंगे तो ओवरलॉक की जड़ में आपको यहाँ सिलाई लगानी है। बस आपको यहाँ क्या करना है, एक सिलाई ऐसे लगानी है ओवरलॉक की जड़ में, और इसको हम ऐसे करेंगे हल्का सा ये जो कपड़ा है ना फोल्ड होता रहेगा, बस आपको इस तरीके से सेट करके रखना है और उसके बाद इसकी जड़ में सिलाई लगानी है। और याद रखना ये जो सिलाई है आपकी लास्टिक पे नहीं लगनी चाहिए। इसी तरीके से दोस्तों आपको सिलाई लगानी होगी और बहुत आराम से आसानी से आपकी इलास्टिक लग जाएगी। ये देखो मुड़ता रहता है ना बार बार, तो थोड़ी परेशानी होती है, लेकिन हम जो तरीका आपको बता रहे हैं ना इस तरीके से आपको इलास्टिक लगाने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। तो आपको सजेस्ट करूँगा कि आप ओवरलॉक करके ही दोस्तों इस पर इलास्टिक लगाएँ। अगर वो वैसे भी शनील का जो कपड़ा होता है इसके अंदर जो है आपका धागा नहीं निकलता, तो बिना ओवरलॉक नहीं है तो आप इसको वैसे ही फोल्ड करके लगा सकते हैं। अब मैं यहाँ पे इलास्टिक आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि जहाँ पे इलास्टिक कम पड़ेगी आपको क्या करना है, फिर उसके बाद दोस्तों हम पूरी इलास्टिक को लगा लेंगे। तो देखिए मैं इसे सिलाई लगा रहा हूँ, ये देखिए मैं जड़ में सिलाई लगा रहा हूँ। अब दोस्तों इस जगह पर हम आ गए जहाँ पे हमारी इलास्टिक थोड़ी कम पड़ रही है, तो इस जगह पे मैं आपको तरीका बता देता हूँ। इसी तरीके से फिर आप इस पर इलास्टिक लगाना। देखो मैं ओवरलॉक की जड़ में सिलाई लगा रहा हूँ। अब इधर आने का इलास्टिक कम होगी, कपड़ा ज़्यादा हो गया, बस इस जगह से जहाँ से स्टार्ट करा था ना इस जगह से आपको ऐसे खींचना है तो गैदर्स बन जाएगी। देख सकते हैं आप कितनी प्यारी गैदर्स बन रही है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका गैदर्स बन जाएगी और ये इलास्टिक बढ़ जाएगी। इसी तरीके से दोस्तों आप पूरी इलास्टिक को लगा लेंगे। लगाने का इलास्टिक को खींच के ना सेंटर में एक सिलाई लगा लेंगे जिससे कि इलास्टिक ना मुड़े। उसके बाद दोस्तों मैं आपको इसकी फाइनल लुक दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे गैदर्स बनने का आप देखिए इसकी खूबसूरती कितनी ज़्यादा बढ़ जाती है। ओवरलॉक से क्या होता है आपको इलास्टिक लगाने में आसानी रहती है। दूसरी चीज़, जब आप ओवरलॉक नहीं करोगे, डबल फोल्ड करोगे तो यहाँ मशीन टाप देना शुरू कर देगी, क्योंकि ये रुआ होता है इसके अंदर, और जब ये आपका एक बार डबल होगा उसके बाद तीसरा कपड़ा, तो तीन तीन कपड़ों में से सुई बार बार निकलेगी तो टाप दे जाती है। तो इस तरीके से आप लगाएंगे इलास्टिक, कोई दिक्कत नहीं हो। गैदर्स देखो कितनी प्यारी आई है। इसके लिए दोस्तों मेरी यहाँ पे स्टीम प्रेस है, इसका भी किसी दिन मैं अच्छी तरीके से रिव्यू करूँगा। इससे मैंने प्रेस कर ली, नॉर्मल प्रेस से थोड़ा ये दिक्कत होती है, लेकिन मैंने इसे हल्की हल्की प्रेस लगा ली और आप देखो दोस्तों कितनी फिनिशिंग में हमारा ये palazo बना है बाजार जैसा। अब किसी किसी को इसमें ये प्रॉब्लम भी आ जाती है, पहनता है ना तो सेंटर की सिलाई दोस्तों उड़ जाती है, तो बाजार जैसा जो palazo होता है ना उसमें थोड़ा बहुत जो है इस तरीके की कमी आ जाती है। तो ये दोस्तों जो मैंने आपको बताया इस तरीके से आप बनाओगे तो कोई प्रॉब्लम आपको इसमें आने वाली नहीं है। और दोस्तों अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम आपको आती है तो आप नीचे कमेंट करना, हम आपका बेहतर जवाब देने की कोशिश करेंगे। और साथ ही दोस्तों अगर आप घर बैठे काम सीखना चाहते हैं तो हमारी Amina Boutique की एप्लीकेशन आप साइड में देख सकते हैं, इसको आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेना, आपको इसके अंदर कोर्स की पूरी जानकारी मिल जाएगी। मतलब कि आपको मेरे से बात करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, सब कुछ वहीं पे लिखा होगा, आप वहाँ पे आराम से कोर्स बाय कर सकते हो। मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में। Thank you for watching.